तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ, काफ़ी सारे लोगों को नेटवर्क से रिलेटेड काफ़ी सारी प्रॉब्लम देखने के लिए मिल रही है। किसी का डाटा नहीं चल रहा है तो किसी की नेटवर्क में प्रॉब्लम आ रही है, उनकी जो सिम है वही शो नहीं कर रही है, किसी की सिम में नेटवर्क नहीं आ रहे हैं और डाटा वर्क नहीं कर रहा है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप इस प्रॉब्लम को किस तरीके से ठीक कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको जितने भी यहाँ पे टिप्स बताने वाला हूँ उनको सही से फॉलो करना है और आपकी ये प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। तो सबसे पहले तो क्या करना है, अगर आपकी सिम में कोई भी प्रॉब्लम होती है, सबसे पहले तो क्या करना है, अपने मोबाइल को रीस्टार्ट कर लेना है। अगर आपको लगता है आपकी सिम सही डली है और आपकी सिम में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है तो आपको क्या करना है, अगर नेटवर्क से रिलेटेड प्रॉब्लम मिल, देखने के लिए मिलती है तो आपको क्या करना है, पावर बटन को थोड़ी देर के लिए दबा के रखना है और यहाँ पे एक रीस्टार्ट का ऑप्शन देखने के लिए मिलता है या फिर आपको रिबूट का ऑप्शन भी देखने के लिए मिल सकता है। तो आपको सिंपल से रिबूट या फिर रीस्टार्ट कर लेना है अपने मोबाइल को। यहाँ पर क्या होगा, आपका जो मोबाइल है वो थोड़ी देर के लिए स्विच ऑफ हो जाएगा और स्विच ऑन हो जाएगा। इसके बाद आप देखेंगे आपके नेटवर्क आ जाएंगे। लेकिन अगर अभी भी आपके नेटवर्क नहीं आते हैं तो आपको क्या करना है, अपने मोबाइल का जो सिम स्लॉट होता है उसको निकाल के दोबारा से लगाना है और एक बार ये भी चेक कर लेना है आपका सिम स्लॉट है वो ठीक है, है या नहीं है। और अगर network problem और आती है तो आपको क्या करना है, अपने मोबाइल की सेटिंग्स को ओपन कर लेना है। मोबाइल की सेटिंग्स को ओपन करने के बाद नेटवर्क एंड इंटरनेट इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको एक इंटरनेट का ऑप्शन देखने के लिए मिलता है, सिंपल से आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका जो नेटवर्क वगैरह है वो यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे सेटिंग्स पे क्लिक कर देना है। जैसे आप सेटिंग्स पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे यूज़ सिम का ऑप्शन है। यहाँ पे आपको क्या करना है, ऐसी सेटिंग ढूंढ लेनी है अपने मोबाइल में। सारे मोबाइल्स में अलग-अलग सेटिंग्स होती हैं। तो यहाँ पे आपकी जो सिम है वो अंदर से बंद है, आपको ये चेक कर लेना है। दोस्तों अगर सिम अगर अंदर से सेटिंग्स में से अगर बंद होती है तो फिर भी आपके नेटवर्क नहीं आएंगे। जैसे कि अगर मैं यहाँ से अगर सिम को बंद कर दूंगा तो मेरी जो सिम है वो बंद हो जाएगी और मेरे जो नेटवर्क हैं वो कट हो जाएंगे। तो आपको एक बार ये भी चेक कर लेना है कि आपके सेटिंग्स में से आपकी जो सिम है वो बंद है या चालू है। तो सिंपल से आपको ये भी चेक कर लेना है। दोस्तों कभी कभार क्या होता है, आप लोग सिम को बंद कर देते हैं अंदर से, या फिर किसी ने भी सिम को अंदर से बंद कर दिया और चालू करना भूल गए, तो फिर भी आप अगर सिम स्लॉट को बार बार निकालेंगे, बार बार डालेंगे, सिम को भी चेक करेंगे, सिम स्लॉट को भी चेक करेंगे, फिर भी कोई भी यहाँ पर solution देखने के लिए नहीं मिलेगा। आपको अंदर से सिम को चालू करना पड़ेगा। इसके बाद आपको क्या करना है, थोड़ा यहाँ पर नीचे आएंगे तो नीचे आने के बाद आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा एक्सेस नेम पॉइंट। ये सभी मोबाइल्स में आपको देखने के लिए मिल जाएगा। सिंपल से आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको क्या करना है, यहाँ से थ्री डॉट पे क्लिक कर देना है और रीस्टा रीसेट टू डिफ़ॉल्ट इस पर क्लिक कर देना है। इससे आपकी जो सेटिंग्स है, ए पी एन की जो सेटिंग है वो रीसेट हो जाएगी। एक्सेस नेम पॉइंट की, यहाँ पे एक्सेस पॉइंट नेम की जो सेटिंग्स हैं वो रीसेट हो जाएंगी। रीसेट होने के बाद अब आपको क्या करना है, सेटिंग्स में दोबारा से जाना है और दोबारा से जाने के बाद यहाँ पे आपको सर्च का ऑप्शन देखने के लिए मिलता है। यहाँ पे आपको रीसेट सर्च कर देना है। यहाँ पे आपको रीसेट सर्च कर देना है। रीसेट सर्च करने के बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, रीसेट नेटवर्क सेटिंग ढूंढ लेना है। तो यहाँ पे रीसेट्स ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएंगे, आपको इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे रीसेट ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको रीसेट्स के ऑल ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएंगे, जैसे कि आपको रीसेट वाईफाई, ब्लूटूथ नेटवर्क वगैरह ये सब रीसेट करना है और ऐप परफॉर्मेंस या फिर इरेज ऑल डाटा मतलब फैक्ट्री रीसेट करना है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, हमें नेटवर्क से रिलेटेड प्रॉब्लम है तो हम reset wifi mobile and Bluetooth इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे रीसेट सेटिंग्स पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे अपने मोबाइल का जो पासवर्ड होता है वो यहाँ पे डाल देंगे और रीसेट सेटिंग्स पे क्लिक कर देंगे। इससे क्या होगा, हमारी जो नेटवर्क की जो सेटिंग है वो ऑल रीसेट हो जाएंगी और हमें कोई भी प्रॉब्लम देखने के लिए नहीं मिलेगी। दोस्तों काफ़ी सारे मोबाइल्स में ये होता है, सिस्टम सेटिंग्स रीसेट का ऑप्शन होता है, जिससे क्या होता है आपकी जो मोबाइल की जो जितनी भी सेटिंग्स होती हैं वो रीसेट होती हैं। तो दोस्तों मैंने आपको पहले भी बता दिया है, हर एक मोबाइल में जितने भी मोबाइल हैं सभी में अलग-अलग सिस्टम होते हैं। यहाँ पे अलग-अलग सेटिंग्स आपको देखने के लिए मिलती है, जैसे कि आपका ओप्पो का मोबाइल है या फिर वीवो का मोबाइल है या फिर एम आई का या फिर मोटोरोला का। तो दोस्तों इनमें क्या होता है, थोड़ी-थोड़ी जो सेटिंग्स होती हैं वो चेंज कर दी जाती हैं, ऊपर नीचे हो जाती हैं, लेकिन आपको सेटिंग्स देखने के लिए मिल जाती हैं। काफ़ी सारे मोबाइल्स में रीसेट नेटवर्क का ऑप्शन होता है, तो आपको रीसेट नेटवर्क कर लेना है और इसी के साथ आपको एक रीसेट सेटिंग्स का भी ऑप्शन काफ़ी सारे मोबाइल्स में देखने के लिए मिलता है, जिससे क्या होता है आपकी जो सेटिंग्स होती हैं मोबाइल की वो रीसेट हो जाती हैं। तो दोस्तों आपको एक बार मोबाइल की सेटिंग्स को भी रीसेट कर लेना है। इतना करने के बाद आपको क्या करना है, अब आपको चेक कर कर लेना है कि आपके जो नेटवर्क हैं वो आए हैं या नहीं। दोस्तों इतना करने के बाद आपके हंड्रेड परसेंट नेटवर्क आ जाएंगे। इसके बाद लास्ट solution मैं आपको बता देता हूँ, आपको क्या करना है, अपने मोबाइल को हार्ड रीसेट कर लेना है, जिससे क्या होगा आपका जो मोबाइल का जो जितना भी डाटा है वो डिलीट हो जाता है। आपको पता होगा जब भी आप हार्ड रीसेट करते हैं। तो दोस्तों अगर आपको हार्ड रीसेट का प्रोसेस नहीं पता है तो आपको क्या करना है, youtube पर जाना है, youtube पर अपने मोबाइल का नेम सर्च करना है, पीछे हार्ड रीसेट लिख देना है। आपको कोई भी एक वीडियो मिल जाएगी जिसमें आपको प्रोसेस बताया होगा कि आप अपने मोबाइल को हार्ड रीसेट किस तरीके से करेंगे। दोस्तों आपको अपने मोबाइल को हार्ड रीसेट कर लेना है। आखिर में जाके इतना सब कुछ करने के बाद भी अगर आपके नेटवर्क नहीं आते हैं तो आपके पास सिर्फ और सिर्फ एक रास्ता बचता है, आपके मोबाइल में कोई भी प्रॉब्लम आ गई है, इसके लिए आपको अपने नज़दीकी सर्विस सेंटर पर जाना होगा। जिस कंपनी का आपका मोबाइल है उस कंपनी के सर्विस सेंटर पर जाना होगा और वही आपकी ये प्रॉब्लम ठीक कर पाएंगे। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगती है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं ऐसी न्यू लेटेस्ट वीडियो के साथ।